Hello friends, digital electronics के लेक्चर नंबर 18 में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं रजिस्टर। ये रजिस्टर से पहले आप लोगों ने फ्लिप फ्लॉप पढ़ा है, फ्लिप फ्लॉप समझा है, और हम बात कर रहे हैं डी फ्लिप फ्लॉप की। एक डी फ्लिप फ्लॉप में बेसिकली इसको थोड़ा सीधा बना लिया जाए, एक डेटा इनपुट होता है, एक क्लॉक इनपुट होगा, क्यू जीरो और क्यू जीरो बार आउटपुट मिलता है। यही एक डिजिटल फ्लिप फ्लॉप है। और इस फ्लिप फ्लॉप को यदि हम चार अलग-अलग सीरियल फ्लिप फ्लॉप में जोड़ दें, इसके आउटपुट को हम यहाँ डी जीरो, डी वन, यहाँ पर आपको क्लॉक, इस क्लॉक को इससे जोड़ दिया जाए, Q one, Q one bar, D two, Q two, Q two bar, D three, Q three, Q three bar, और इसको इधर से शिफ्ट कर दें और यहाँ पर हम इसका आउटपुट ले लें। और अगर हम इस क्लॉक को ऐसे लगा दें, निगेटिव एज ट्रिगर, तो यहाँ पर हम डेटा देंगे, डेटा इन, ये डेटा मान लेते हैं हमारा वन जीरो वन जीरो या वन जीरो वन वन, ये सीक्वेंस वाइज चलेगा। और इस क्लॉक को एक टाइमिंग डायग्राम हम बना लेते हैं तो आपको ज़्यादा बढ़िया से समझ में आएगी।
ये हमारा क्लॉक है और इस क्लॉक चूँकि निगेटिव एज ट्रिगर है तो हर फ्लिप फ्लॉप निगेटिव एज में ट्रिगर करेगा। हम एरो का निशान लगा दें ताकि हमको समझने में कोई दिक्कत नहीं हो। ये वो एज है जहाँ पर हमारा फ्लिप फ्लॉप ट्रिगर करेगा। ट्रिगर करने का मतलब है कि इनपुट आउटपुट में शिफ्ट करेगा। तो सबसे पहले मान लेते हैं हमारा लॉजिक वन है। जब यहाँ वन देंगे तो फर्स्ट क्लिक क्लॉक यहाँ पर हम बात कर लें D zero, D one, D two और डी थ्री, ये चार फ्लिप फ्लॉप है और चारों जीरो चल रहे हैं, लेकिन जो ही क्लॉक ट्रिगर करेगा ये वन हो जाएगा। नेक्स्ट क्लॉक जब आएगा तो ये वन होगा, उसके नेक्स्ट क्लॉक में जीरो हो रहा है, तो जीरो होने का मतलब है थर्ड क्लॉक में ये क्लॉक हमारा वन हो जाएगा, ये थर्ड क्लॉक में ये हो जाएगा जीरो, ये वन होगा और ये वन उसी टाइम में वन होगा। फिर नेक्स्ट क्लॉक में, नेक्स्ट क्लॉक जो हमारा यहाँ है, यहाँ पर वन होगा और उसके नेक्स्ट क्लॉक में चूँकि पहले ये जीरो था तो ये अब जीरो हो जाएगा। इसको इतना ऊपर नहीं लेकर के हम ऐसे लेके चलें, इस क्लॉक में ये जीरो हो जाएगा और ये वन होगा। जरा सा गौर से देखा जाए, इनिशियली सारे flip flop zero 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 थे। फर्स्ट क्लिक क्लॉक में ये हुआ वन, नेक्स्ट क्लॉक में जीरो जीरो वन वन, फिर नेक्स्ट क्लॉक में अगर बात करें तो जीरो वन क्लॉक को यहाँ से दे रहे हैं तो ये ज़ीरो वन वन ज़ीरो और नेक्स्ट क्लॉक में ये फिर वन ज़ीरो वन वन। तो आप इस क्लॉक की बात करें इस टाइमिंग में, आप गौर से देखें तो हमको यहाँ से स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्लॉक, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ। फोर्थ क्लॉक के बाद हमको जो डेटा मिल रहा है वो पूरी तरह से फिल हो गया, मतलब ये डेटा यहाँ होगा वन ज़ीरो वन और वन। और ठीक इसी तरह से फिर अगर क्लॉक हम देते रहे तो नेक्स्ट क्लॉक में ये यहाँ पर क्लॉक आएगा तो ये फिर ज़ीरो होगा, ये वन हो जाएगा और ये ज़ीरो हो जाएगा, ये वन रहेगा। फिर नेक्स्ट क्लॉक की बात करें तो यहाँ फिर ये ज़ीरो हो जाएगा, मतलब ज़ीरो ज़ीरो वन और यहाँ पर ये होगा ज़ीरो। नेक्स्ट क्लॉक में अब ये यहाँ पर शिफ्ट होगा, ये तो ज़ीरो ही रहेगा, ये भी ज़ीरो रहेगा, ये क्लॉक भी ज़ीरो हो जाएगा और ये, ये जो क्लॉक है ये होगा वन। और उसके नेक्स्ट क्लॉक में अगर यहाँ की बात करें तो ज़ीरो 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 और ये भी ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि इसके बाद कोई डेटा हमने नहीं दिया तो हम ये मान के चले कि चार ज़ीरो कुछ नहीं हुआ तो ज़ीरो शिफ्ट होगा। और ये चारों वन ज़ीरो वन वन धीरे धीरे आगे की ओर निकल गए। पहले यहाँ से बाहर हुआ वन, फिर ये वन हुआ, मतलब ये धीरे धीरे ज़ीरो ज़ीरो शिफ्ट हो गए और हमारा डेटा इस रजिस्टर से बाहर चला गया। इसको इस तरह से समझें कि ये हमारे फोर बिट का एक रजिस्टर है, छोटे फॉर्म में हम दें। यहाँ से हमने डेटा दिया वन ज़ीरो वन वन, ये one zero one one data यहाँ आया, यहाँ से डेटा बाहर निकलेगा, लेकिन डेटा शिफ्ट होने में, एक सिंगल बिट शिफ्ट होने में वन क्लॉक पल्स की ज़रूरत होगी। हर क्लॉक पल्स पर एक एक बिट डेटा शिफ्ट होगा। इसका मतलब इसमें शिफ्ट होने में फोर क्लॉक और आउट होने में भी फोर क्लॉक की ज़रूरत होगी। तो इस रजिस्टर को, ये हमारा पहला रजिस्टर है और जनरली माइक्रो प्रोसेसर के अंदर ये, ये रजिस्टर लगा होगा। इस रजिस्टर को हम लोग नाम देते हैं S I S O, means serial in serial out. ये यही रजिस्टर है, हमने इसको छोटे फॉर्म में दिखाया, क्लॉक को यहाँ दिखा रहे हैं सर्किट में, यहाँ क्लॉक नहीं दिखा रहे हैं, लेकिन हम ये मान के चलेंगे कि हर बीट शिफ्ट करने के लिए सिंगल क्लॉक पल्स की ज़रूरत होगी। स्वाभाविक है कि इस रजिस्टर में हमको डेटा रखने में जितने क्लॉक की ज़रूरत होती है, डेटा निकालने में भी उतने ही क्लॉक की ज़रूरत होती है। सीरियल फैशन में काम करता है, हर क्लॉक बीट में एक बीट इंटर करेगा, एक बीट बाहर जाएगा, चूँकि serial in serial out queue structure का होता है। तो क्यू में क्या होता है कि एक एक आते जाएंगे, निकलते जाएंगे। तो ये, ये पहला डिजिटल रजिस्टर है जो सीपीयू के अंदर भी हम लगाते हैं, सीपीयू रजिस्टर है ये। लेकिन अब हमें क्या है, सर्किट तो हमारा यही रहेगा, लेकिन हम चाहते हैं कि इसको अगर शिफ्ट करने में हमको चार क्लॉक पल्स की ज़रूरत है, लेकिन निकालने के लिए अगर यहीं से हम आउटपुट ले लें, क्योंकि निकालने में तो हमको किसी क्लॉक की ज़रूरत ही नहीं है, सीधे आउट हो सकता है। तो यहाँ पर अगर हम आउटपुट की बात करें तो ये होगा O three, O two, O one and O zero. तो अगर इस तरह से हम आउटपुट निकालें तो हम तो सिंगल क्लॉक में निकाल सकते हैं। यहाँ पर एक हम अलग बफर जोन बना लें और हर रजिस्टर के लिए हम कर लें। यहाँ पर हमको वन वन जीरो वन, ये जो डेटा फोर क्लॉक पल्स में शिफ्ट किया था हमने, उसको पैरेलल हम एक सिंगल क्लॉक से बाहर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, चार क्लॉक पल्स शिफ्ट करने में और एक ट्रिगर के बाद हम बाहर निकाल सकते हैं। तो अगर यदि हम ऐसा करते हैं तो उस रजिस्टर को नाम हम देते हैं serial in perial parallel out, serial in parallel out, P A parallel out. अब आप समझ गए कि पहला एस I P O, दूसरा S I P O. S I S O मतलब दुगना चार क्लॉक पल्स इंटर में, चार क्लॉक पल्स निकालने में, यहाँ चार क्लॉक पल्स एंट्री में लगा और एक ही क्लॉक पल्स में हम बाहर निकाल लिए। और यदि इसी रजिस्टर में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन हम करें तो मॉडिफिकेशन अब हम देखिए कैसे करेंगे। यहाँ पर इस लिंक को हम तोड़े। अब ज़रा उसको समझने के लिए थोड़ा सा बड़ा सर्किट हम बना लें ताकि आप आसानी से समझ पाएँ कि हो क्या रहा है। हमारे पास दो एंड गेट हम ले लेते हैं और इस एंड गेट को और गेट से पास करते हैं। अब देखिए इस सर्किट को, ये है क्यू जीरो और ये हमारा जा रहा है डी वन पर। ये ये हुआ डी वन, ये है क्यू जीरो, ये दोनों इनपुट हम रखे हैं। और ये जो दोनों है ये कंट्रोल लाइन है, ज़रा सा इनको आप देख लें, इस कंट्रोल लाइन को हम कैसे जोड़ते हैं। अब इस कंट्रोल लाइन में अगर हम वन रखते हैं, वन रखते हैं तो ये लाइन तो वन हो जाएगा और ये जीरो होगा, और एंड गेट में जीरो एक भी इनपुट होगा तो आउटपुट जीरो हो जाएगा, मतलब ये डिसेबल हो जाएगा इस टाइम में जब हम इसको वन रखेंगे, हमारा ये एक्टिव होगा। और यहाँ पर यदि वन देंगे तो यहाँ पर वन मिलेगा, यहाँ पर अगर जीरो देंगे तो ये जीरो मिलेगा। तो इसको हमने किससे जोड़ रहा है, जोड़ रखा इस क्यू से, मतलब इसके वन रहने पर ये इनपुट यहाँ आएगा और ये अभी हम मान लें वन है तो ये भी वन होगा और ये जीरो होगा, ये और गेट है तो ये वन होगा, मतलब ये जो क्यू जीरो आउटपुट है वो यहाँ क्यू जीरो मिलेगा और क्यू जीरो हमारा डी वन का इनपुट होगा। मतलब यही सेम सर्किट यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे हम लगा लें तो इस सर्किट को लगाने से फ़ायदा क्या होगा कि अब हम यहाँ वन रखते हैं तो वन का मतलब हम रखते हैं सीरियल, या इसको बोला जाता है शिफ्ट, और अगर जीरो इसको कर लें तो ये होता है लोड, या इसको बोल सकते हैं हम पैरेलल। अब इसको अगर हम जीरो करेंगे तो स्वाभाविक है कि ये वन हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा तो ये इनपुट कट जाएगा और ये इनेबल हो जाएगा। ये इनेबल होगा तो यहाँ पर हम सीधे इनपुट देंगे, ये होगा हमारा इनपुट वन, यहाँ पर आई जीरो, यहाँ हम दे दें I one, यहाँ दे दें आई टू और यहाँ पर देंगे I three. और इस सर्किट के लगाने के बाद तो अब क्या फ़ायदा होगा कि हम यदि चाहें इस सर्किट से तो इसको हम वन रखते हुए जब हम इसको वन करेंगे मतलब सीरियल इन में, तो हम clock by clock data shift कर सकते हैं और आउटपुट तो हम ले ही सकते थे। लेकिन यदि हम चाहें कि इस एडिशनल सर्किट को हम इस फ्लिप फ्लॉप के बीच में जोड़ दें तो हमारे पास दो और रजिस्टर बन जाएंगे। उस रजिस्टर को मतलब नंबर तीन में जो बनेगा उसको हम बोलते हैं parallel in serial out और number four parallel in sorry parallel out. और ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट रजिस्टर नंबर फोर जो लिख रहे हैं, ये वो रजिस्टर है जो हर सीपीयू के अंदर लगाए जाते हैं, जिसमें एक ही बार में हम चाहें सिंगल क्लॉक में हम डेटा लोड कर सकते हैं और सिंगल क्लॉक में डेटा इससे निकाल सकते हैं। ये ध्यान में रखने वाली बात है। और ऐसी स्थिति में हम चार तरह के रजिस्टर की बात करते हैं। अब इसको अगर ठीक से समझा जाए तो इसको ज़रा मिटा लें, हम इसको भी मिटा देते हैं, ये तो आप समझ गए होंगे। अब हमारे पास चार रजिस्टर अवेलेबल हैं। ये रजिस्टर तीसरा serial in parallel out, P I S O parallel in serial out, और नंबर फोर है parallel in parallel out, P I P O. Detail हम नहीं लिखेंगे, डिटेल आप समझ लेंगे। ये P means parallel in serial out, parallel in parallel out. और इसी रजिस्टर का अगर हम मैट्रिक्स बना दें, जैसा देख लीजिए, zero one two three four five six seven, ये सिंगल बाइट डेटा स्टोर कर सकता है। और ये हो गया रो, रो को हम बोलते हैं एड्रेस लाइन, जैसे zero zero zero, zero zero one, zero one zero, zero one one, one zero zero and so on. तो ये जो रजिस्टर बनेगा इसको हम लोग बोलते हैं कैश मेमोरी। अगर इसका मैट्रिक्स हम बना लें इस रजिस्टर का पैरेलल इन पैरेलल आउट का, तो यही होता है हमारा कैश मेमोरी। मतलब सीपीयू रजिस्टर और कैश मेमोरी की टेक्नोलॉजी सेम है, लेकिन अगर सीपीयू के अंदर हम मेमोरी की बात करें, ये भी मेमोरी ही है, डेटा स्टोर करता है, लेकिन वहाँ पर जो एड्रेस होगा वो सिंगल सिंगल बिट का होगा, जैसे accumulator, B register, C register, इस तरह से होगा। और यहाँ पर पूरे मैट्रिक्स फॉर्म में होगा जो कैश मेमोरी के नाम से जाना जाएगा। अंतर इतना ही है कि इससे इसकी स्पीड थोड़ी अंतर होगी। मान लेते हैं ये 100 मेगाहर्ट्ज़ पर काम करता है इसका क्लॉक फ्रिक्वेंसी, तो ये हो सकता है 50 मेगाहर्ट्ज़ पर काम करे। इसलिए कि अब एड्रेसिंग की बात हो रही है, एड्रेस को सेलेक्ट करेंगे, फिर किसी एक एड्रेस को इनेबल करना होगा, फिर इंस्ट्रक्शन से एक्टिवेट करेंगे, ऑपरेट करेंगे, रीड करेंगे, राइट करेंगे, इस ऑपरेशन को चलाना होगा और फिर बाहर से डेटा को सीपीयू के अंदर ले जाना पड़ेगा। ये हमारा सीपीयू है जिसको आप माइक्रो प्रोसेसर कहते हैं। तो इस माइक्रो प्रोसेसर के अंदर ले जाना, ये हाई स्पीड ही कैश मेमोरी है, लेकिन इस मेमोरी, इसकी कैपेसिटी भी इससे ज़्यादा होगी। ये अगर मान लेते हैं हमारा 16 एम बी है तो हो सकता है ये दो सौ छप्पन एम बी की बात करता हो। और यहाँ के बाद अगर हम मेन मेमोरी की बात करें तो इसी मशीन में हमारा मेन मेमोरी जिसको हम रैम बोलते हैं, तो ये जो रैम का कॉन्सेप्ट है ये चार जी बी हो सकता है। और इसके बाद हमारा सबसे लास्ट में मेमोरी का जो स्ट्रक्चर है वो है सेकेंडरी मेमोरी, जिसको आप एच डी डी के नाम से जानते हैं। तो ये हो सकता है वन टी बी स्पेस ले। तो देखिए हमने क्या किया है कि एक ऐसा प्रोविजन किया है अपने कंप्यूटर में मेमोरी के लेवल पर, जिसमें बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ मेमोरी है, फिर उससे छोटे अमाउंट में थोड़ा सा हाई स्पीड मेमोरी रखे हैं, और इससे भी हाई स्पीड मेमोरी कैश के रूप में हमने इस्तेमाल किया है, और सबसे हाई स्पीड जो मेमोरी है ये है हमारा CPU register, register, cache, RAM और एचडीडी। तो ये स्ट्रक्चर है हमारे कंप्यूटर के अंदर, और इन सब के बीच आप सीधे-सीधे डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसमें कहीं भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। हर जगह आपको डेटा बस की ज़रूरत होगी, जो डेटा बस प्रोवाइड किया जाता है, मदरबोर्ड डिज़ाइन किया जाता है। तो मदरबोर्ड में ये व्यवस्था होता है कि आप आसानी से एक जगह से दूसरी जगह डेटा लेके आए। चूँकि सीपीयू का लिमिटेशन है, सीपीयू कैश से या फिर रैम से डायरेक्ट कम्युनिकेट कर सकता है। हार्ड डिस्क के पास कम्युनिकेशन सीपीयू का नहीं होगा। ये बहुत स्लो होता है, इसमें अलग टेक्नोलॉजी है, इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस है, उसमें प्लेटर वगैरह लगा हुआ है, उसमें मैग्नेटिक फॉर्म इंफॉर्मे फॉर्म में इंफॉर्मेशन स्टोर है। तो सीपीयू डायरेक्ट कम्युनिकेट कभी भी हार्ड डिस्क से नहीं करता, वो सीधे रैम से करता है। अब यहाँ से यहाँ डेटा लाने ले जा, ले जाने की जिम्मेदारी जनरली हम लोग एक कंट्रोलर है जिसको बोलते हैं डीएमए, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। ये इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोलर है जो इन दोनों के बीच कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करने का काम करता है सीपीयू के आदेश पर। सीपीयू से डीएमए बात कर सकता है क्योंकि ये कंट्रोलर है, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोलर है, तो सीपीयू।